गुड मानिंग फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आप सभी का हमारे इस्टडी जोनुवित नितीश में स्वागत है फ्रेंड्स आज अपने हम इस वीडियो में Constitution पे चर्चा करेंगे जैसा कि सम्विधान क्या है या सम्वाइधानिक विधी और सम्विधान वाद तीनों देखने में एक जैसे लग रहे हैं लेकिन तीनों का महत तो अलग अलग है तीनों का अर्थ अलग अलग है फ्रेंड्स अगर आप मारे चैनल पे नए आए हैं या पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर दें, जैसे ही आप सस्क्राइब करोगे, आपको एक बिल आइकन दिखेगा, आप बिल आइकन पर क्लिक करके हमारे चैनल से सारे नोटिफिकेशन आसाने से प्राप कर सकते हो, तो फ्रेंड्स आए देखते हैं पहले सम्विधान क्या है फ्रेंड्स सम्विधान एक दस्तावेज होता है किसी राज्य का या किसी देश का एक ऐसा दस्तावेज जिसके अनुसार वहां की न्यायपालिक्या, कारिपालिक्या, बेवास्थापिक्या अपना कारि करती है वही वहां का सम्विधान है प्रेंडस अगर हम देखेंगे को कहा जा रहा है कि किसी देश का सम्विधान उसकी राजनीतिक विवस्था का दाचा है या बुनियादी धाचा है निरधारिद करता है जिसके अंतरगत उसकी जन्ता सासित होती है यह राज की विधाईक्या, कारिपालिक्या और न्याईपालिक्या जैसे प्रमुख अंगों की अस्थापना करता है उनकी सक्तियों की व्याख्या करता है और उनके दाहित्तु का सीमांकन करता है और उनके पारसपरिक तथा जनता के साथ संबंधों को वीनिमित करता है किसी देश के संबिधान को ऐसी आधार विधी भी कहा जाता है जो उसकी राज बेवस्था के मूल सिद्धान्त विहित करती है और जिसकी कसावटी पर राज की अनिस सभी विधियों तथा कारिपालक कारियों को उनकी विधिमानिता तथा वायदता के लिए कसा जाता है यानि फ्रेंड्स सरल सब्दों में संबिधान क्या है तो सरल सब्दों में फ्रेंट सम्विधान किसी देश का वह दस्तावेज है वह डाकुमेंस है जिसके अनुसार उस देश की पूरी कार्य प्रणाली चलती है यानि नियापालिका का विस्तार कारपालिका का विस्तार और विधाईका का विस्तार होता है वो पूरा सम्विधान के माध्यम से ही किया जाता है संविधान में जो चीजे डिफाइन की गई है उसी के अंसार उस देश की बेवस्था चलती है तो सेंपल से सब्दों में उसी को संविधान कहते हैं ठीक फ्रेंट्स उसके बाद संविधानिक बीधी की बात आती है संविधान क्या है ये तो ठीक समझ में आगा संब्धान किसी देश का ऐसा दस्ताव्यर होता है, जिसमें कि उस देश के कारपाल का नयार पाल के विधाईक्या के कारियों को संचानित किया जाता है, उसे संब्धान कहते हैं, लेकिन अब बात आती है संबैधानिक बिधी किसे कहते हैं संबैधानिक बिधी का तात पर यह है कि वह बिधी जो बिधाईका के द्वारा निर्मित की जाती है संबिधान के अंतरगत नहित निर्ड़यों को तत्थों को ध्यान में रखते हुए जिस बिधी का निर्माण किया जाता है, जो बिध्धी बिधाई के दौरा बनाई जाती है, वही संभैधानिक बिध्धी है। जो है, ये संभिधान से इतर नहीं होती, बल्कि संभिधान में समाहित होती है। संविधान के अंतरगत जो जो चीजे बताई गई हैं, उसी के अंतरगत जो बिधी बनाई जाती है, संसत के द्वारा जो बिधीयां बनाई जाती हैं, वो संविधान को द्रिष्टगत रखते हुए बनाई जाती हैं, उसमें आइटिकल में क्या कहा गया है, कि कोई भी अगर म मूल अधिकारों का वाइलेशन करता है तो उसको नयाइक पुनर्व ल्योकन के माध्यम से सुप्रेम कोट समाप्त कर देती है तो यही चीज है कि विधाई का जिस भी विधी का निर्मार करती है वह संविधान में दिये गए निर्देशों के अधीन किसी विधी का निर्मार क करती है उसके याचिकाये दाखिल होती है सुप्रेम कोट हाई कोट में उसके बाद हाई कोट या सुप्रीम कोट जहां भी रीट याचिका दाखिल होती है वह क्या करता है नयाइक पुनर्व लोकन के माध्यम से उनका इंटर्पटेशन करता है उसके बाद कॉंस्टिटिव का violation कर रही है उसका अथिक्रमर कर रही है तो Supreme Court क्या करता है या High Court क्या करता है उसे neglect कर देता है तो बिध्याई क्या के द्वारा जो भी बिधियें बनाई जाती है Constitution को द्यान में रखते हुए वही संविधानिक बिधी होती है संविधानिक बिधी के अंतरगत friends जैसे supreme court या high courts के जो judgments आते हैं latest judgment और जो भुतलच्छी जजमेंट साते हैं वो भी संविधानिक बिधी के अंतरगत include कर लिए जाते हैं और जो बात देखते हैं सम्विधान वाद क्या है अब फ्रेंड्स सम्विधान वाद की बात आता है तो सम्विधान वाद का तात्पर यह है फ्रेंड्स कि किसी भी देश का अपना प्रसासन चलाने के लिए कोई ने कोई तरीका आवज से सभी देशों ने बना रखा है तो इसमें संबिधान वाद होता है यानि ये संबिधान वाद संबिधान वाद का तात पर यह है कि उस देश की राज बेवस्था चाहे कारपाली क्या हो चाहे न्याइपाली क्या हो चाहे बिधाई क्या हो वह संबिधान में दिये गए निरदेशों के अधीन संबिधान में बताए गए करतब्यों के अनुसार अगर संचालित की जा रही है उनमें जो जो ब्यवस्थाइं दी गई है संविधान में क्योंकि Constitution क्या है किसी भी देश का सरोच अस्थान प्रापत है संविधान को यानि किसी भी देश में अगर सबसे सरोच भारत का Constitution है क्योंकि Constitution में सारी चीजे डिस्क्राइब कर दी गई है उसी के अंसार हमारी कारपाली क्या चलती है बिधाई क्या चलती है और उसके छोटे निचले अस्तरों पे जो भी चीजे बनाई गई है सब संबिधान की अधीन ही चलती है तो फ्रेंट्स राज बेउस्था क्या जो संचालन की विधी है वो संबिधान की अंसार ही चलाई जाती है उसी को संबिधान वाद कहा जाता है यानि जो सासन पड़ाली संबिधान की अंसार चलती है वही क्या है सरल सब्दों में संबिधा बियों के अनुसार अपनी त्राजीब्युस्था को संचालित करती है या अपने देश की विज्था को चाहिए पालि हिए का संचालन करती है वही क्या है वही संविधान वाद है तो फ्रेंड्स हपने हम इस वीडियो में संविधान क्या है समवयधानिक विधी क्या है और समव वाद क्या इंती इनों पपे चर्चा कि ये जैसा कि आपको एक बाए रिपीट फिर कर देते हैं कि समविधान क्या है समविधान किसी देश का दस्तावेज होता है जिसके अनुसार वहाँ की मोटे सबडों में डिस्कायब करें जादा डिपली नहीं जाएंगे क्योंकि वीडियो जादा लंबा हो जाएगा तो किसी देश का ऐसा दस्तावेज होता है जिसके उसार वहाँ की कार पाल क्या नयापाल क्या विधाई क्या और यतने भी निकाय हैं सब संब्रधान के में दिये गए हैं और संब्रधान इन कि यानि वहां का सासन किस प्रकास से चिला जाए जाए दिया पाली क्छ प्रकास से रहेगी वहां पर न्यायधैस की निवक्ति कैसे की जाएगी उसका बेटन क्या होगा को निरधारित करेगा संसत कैसी होगी कितने सदन हो गए यह सब चीजे हमारी संब्धान में बताई गई हैं ठीक उसके बाद फ्रेंट्स संब्धानिक बिधी तो संब्धानिक बिधी ऐसी बिधी होती है जिसके अनुसार बिधाई क्या बिधी का निर्मार करती है वह संब्धान को देखते हुए संब्धान के उब बंधों को वी बिधी का निर्माण करती है, और कोई ऐसी बिधी का निर्माण नहीं करती, जो सम्मिधान के उबंधों को नष्ठ कर दे, अगर ऐसी भूल से कोई विधी बना ही दी जाती है, तो उस पे सुप्रीम कोर्ट को तो यह पावर है क्यों वह उस विधाइका के द्वारा बनाएगे विधी को निगलिट कर देता है उसके बाद फ्रेंट्स सम्विधानवाद हुआ है जहां की सासन ब्योस्था जहां की राज ब्योस्था सम्विधान में दिये गए निर्देशों के अनुसार चलाई जाती है उसे सम्विधानवाद कहते है तो फ्रेंट्स आज के हमारी इस वीडियो में बस इतना ही और उस वीडियो को आप अंत तक देखें उसके बाद आप हमें कमेंट्स में जरूर बताए हमारे वीडियो आपको कैसा लगा फ्रेंट्स अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो ह फ्रेंड्स हमारे इस वेडियो को लाइक करना ना भूले थेंक्स फार वाचिंग फ्रेंड्स